जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए हैं alachlor कीटनाशक। तो आइए फिर जानते हैं alachlor कीटनाशक को।
alachlor एनिलाइड वर्ग के क्लोरोएसिटिनिलाइड उपवर्ग का सदस्य है। तो अभी हमने ऊपर वर्गीकरण दिखा के आपको स्पष्ट किया था कि जो एनिलाइड वर्ग है काफ़ी बड़ा वर्ग है। ये पदार्थ जो होते हैं एनिलाइड प्रकार के अनेक प्रकार के होते हैं और एनिलाइड प्रकार के पदार्थों में एक प्रकार होता है क्लोरोएसिटिनिलाइड प्रकार के पदार्थ होते हैं alachlor, जिनको सामान्यतया एनिलाइड भी कहा जाता है। आपको यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जो alachlor होता है उसके काफ़ी और भी नाम होते हैं, क्योंकि मैंने बताया था कि जो दवाइयों की कंपनियाँ होती हैं ये अपने पदार्थों के, अपने प्रोडक्ट के नाम अलग-अलग रखती है, जिनको लेना याद करना आसान हो। तो alachlor के जो दूसरे नाम है जी वो एलानेक्स, क्रॉप स्टार, इंट्रो, लेसो और भी लंबी लिस्ट है। तो ये मुख्य वो नाम है जिनके नाम से ये मार्केट में बिकता है। क्लियर हुआ जी? अब जानते हैं alachlor की संरचना और अणुसूत्र के बारे में। तो बच्चों alachlor का जो अणुसूत्र होता है वो होता है सी चौदह H B C L N O two. तो आप अगर पाएंगे तो ये यहाँ पे देख रहे हैं कि बेंजीन रिंग में यहाँ पे C two H five, C two H five दो इथाइल लगे हैं और दोनों इथाइलों के बीच में नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन में आप यहाँ पे देख सकते हैं C H two O, C H three लगा है। क्लियर है जी। यहाँ पे N single bond C double bond O C H two C L लगा है। और अगर आप गिनती करेंगे तो उसके अंदर कार्बन चौदह, हाइड्रोजन बीस, सी एल एक, एन एक और ऑक्सीजन दो होंगी जी। बात करेंगे alachlor के निर्माण की, तो आइए जानते हैं निर्माण विधि। alachlor का निर्माण दो छः di ethyl amine, formaldehyde, chloroacetyl chloride और ट्राई एथिल एमीन की क्रियाओं द्वारा होता है। बच्चों यहाँ पे अनेक प्रकार के ये रसायन लिखे हैं, तो आप इन केमिकल को देख के ये मत समझिएगा कि सबको एक साथ एक बर्तन में मिला दिया, ऐसा नहीं होता, क्रम से एक के बाद एक है ना। ये जानते हैं किसके साथ कौन सी क्रिया होती है। तो आप देख सकते हैं ये जो पदार्थ यहाँ पे लिखा है ये कहलाता है, अगर काउंटिंग करेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो देखिए यहाँ पे दो और छः पे लगा है आपका एथाइल ग्रुप, एथिल ग्रुप, तो उसको बोलेंगे two six di ethyl amine. इसकी अभिक्रिया करा रहे हैं हम लोग फॉर्मल्डिहाइड से। फॉर्मल्डिहाइड जो होता है जी वो H C एच ओ होता है, आपको याद भी होगा। तो मैंने इसको घुमा के ऐसे लिख दिया, कोई गड़बड़ तो नहीं है, क्या मैं इसको लिख सकता हूँ? बिल्कुल सही कहा आपने, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ। जब अभिक्रिया होगी यहाँ पे तो ये देखिए यहाँ से H2O, ये जो आपका दो छः डाई एथिल एमीन जो आपने लिया है, ये फॉर्मल्डिहाइड के साथ क्रिया करके जल को बाहर निकालता है और ये दोनों आपस में बंद बना के जुड़ जाते हैं। तो देखिए यहाँ से दो H निकले हैं तो नाइट्रोजन की दो संयोजकता, दो वैलेंसी फ्री हुई है, तो नाइट्रोजन डबल बॉन्ड बनाएगा इस वाले कार्बन के साथ में कुछ इस तरीके से, स्पष्ट हुआ होगा आपको। अब ये जो यहाँ पे उत्पाद बना है, प्रोडक्ट बना है, ये क्लोरो एसिटिल क्लोराइड, ये वाला जी, हाँ जी, इसके साथ अभिक्रिया करेगा और अगला उत्पाद बनाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये वाला हाइड्रोजन और ये वाला हाइड्रोजन, दोनों हाइड्रोजन जो हैं जी एक्टिव हैं, सक्रिय हैं, क्रिया में भाग लेते हैं, यहीं पे क्रिया होती है। तो देखिए यहाँ पे होता क्या है जी, तो देखिए जी यहाँ पे जो क्रिया होगी वो ये वाली होगी जी, कुछ इस तरीके से। क्लियर हुआ? तो HCl मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माइनस एच सी एल, यहाँ से Cl, यहाँ से H निकला, तो बचा क्या C O C H two C L, ये वाला इस कार्बन के साथ में जुड़ जाता है, यहाँ से ये वाला H निकलता है जी और यहाँ पे ग्रुप आ जाता है C H two C L. Clear हुआ? अगले स्टेप में आप जो क्रिया होती है जी वो होती है ट्राई मेथिल एमीन। यहाँ पे देख सकते हैं तीन मिथाइल लिखे तो ये पदार्थ जो है ये ट्राई मेथिल एमीन होता है। इसकी प्रेजेंस में, इसकी उपस्थिति में यहाँ पे अभिकृत करते हैं, गर्म कराते हैं। ट्रायंगल का मतलब गर्म होता है जी, और गर्म करने के बाद यहाँ से ये C H two C L निकल जाता है। क्लियर हो रहा है? यहाँ पे जो ग्रुप लगा था यहाँ पे बचता है C H two O C H three. Clear हुआ जी? अब इस उत्पाद को फिर से हम लोग अभिक्रिया कराते हैं क्लोरो एसिटाइल क्लोराइड जो यहाँ पे लिया था वो फिर से लेते हैं जी, और अभिक्रिया होने के बाद यहाँ से एक Cl निकलेगा और यहाँ से ये वाला H, देखिए यहाँ से Cl निकल रहा है, यहाँ से H निकल रहा है। अगर आप दिखाना चाहें तो कुछ इस तरीके से आप देख के याद कर सकते हैं। तो जब ये वाला H और ये Cl वाला निकल जाएगा तो यहाँ बचेगा single bond C double bond O C H two C L, ये वाला इस बॉन्ड के साथ जुड़ जाएगा। अभिक्रिया जैसे आपने ऊपर की थी कुछ इस तरीके से ही होगी, और यहाँ पे दूसरे वाला जो संयोजकता है नाइट्रोजन की वहाँ बचेगा C H two O C H three. ये alachlor के बनाने की निर्माण विधि है, थोड़ी लंबी है, अभ्यास करेंगे तो हो जाएगा। ये जी जानते हैं alachlor के गुणधर्म के बारे में, alachlor के भौतिक और थोड़े से रासायनिक गुणों के बारे में जो आपको पता होना आवश्यक है। पहला है जी, यह हल्का क्रीम सफेद रंग वाला गंधहीन ठोस पदार्थ होता है। तो जो याद रखिएगा alachlor जो होता है वो ऑफ वाइट या हल्का पीले रंग का, हल्का पीला, बहुत हल्का पीले रंग का एक ठोस पदार्थ होता है जिसमें कोई गंध नहीं आती है। नहीं तो आप जानते हैं कीटनाशक जो होते हैं उनसे तीक्ष्ण गंध आती है। जैसे बेगोन स्प्रे घर में आप लाते हैं ना मच्छरों को मारने वाली, है ना जी, गैमेक्सिन भी देखी हो शायद कुछ लोगों ने, जो मच्छरों को मारने के लिए शहरों में स्प्रे की जाती है कि है ना, फोग बोलते हैं इसको, तो उसमें गंध होती है, पर इसमें इस कीटनाशक में alachlor में कोई गंध नहीं होती है। इसका गलनांक 39.5 डिग्री सेल्सियस है। बच्चों ध्यान रखिएगा 39.5 डिग्री जो होता है वो कमरे के तापमान पे गर्मियों में सरलता से उपलब्ध हो जाता है। तो इसका जो भंडारण है, संरक्षण है, वो जरूरी है इसका कि आप इसको ऐसी जगह पे ना रखें जहाँ ज़्यादा गर्म होता है, नहीं तो ये पिघल जाएगा। जल की अपेक्षा कार्बनिक विलायकों में अधिक विलय है। तो आप जानते हैं कि जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं वो जल में बहुत बहुत कम घुलते हैं, लेकिन कार्बनिक विलायक जैसे बेंजीन, क्लोरोफॉर्म, एसीटोन, है ना जी, इथर, इनमें ये सरलता से घुल जाते हैं, ज़्यादा घुलते हैं। अम्ल के साथ लवण बनाता है, तो अगर आपका alachlor अम्ल के साथ लवण बना रहा है तो उसका मतलब ये है कि alachlor जो है वो क्षारीय प्रवृत्ति वाला है। क्लियर हुआ, यानी उसकी पीएच सात से ज़्यादा है। अब जानते हैं जी alachlor के उपयोग के बारे में। alachlor अनेक फसलों में उगने वाले अनावश्यक खरपतवार जो होते हैं उनको नष्ट करने के काम आता है। इसलिए जो ये होता है alachlor, ये शाकनाशी भी कहलाता है। शाकनाशी यानी कि वीड्स को मारने वाला। आपने कोई फसल लगाई है, किसान लगाते हैं, आपने देखा हो कुछ लोग जो हैं बच्चे हमारे वो किसान परिवार से भी होंगे और नहीं भी लगाई जो शहरों में रहते हैं उन्होंने देखा होगा गमलों के अंदर या छोटी-छोटी जो क्यारियाँ होती हैं बनाते हैं, उनमें अगर आप फसल कोई पौधा लगाते हैं फूल का या कोई सब्जी का, तो वहाँ पे कुछ दूसरे घास फूस भी उग जाते हैं। तो उन घास फूस जो होते हैं वो जो होते हैं आपकी भूमि की उर्वरा शक्ति को उपयोग करते हैं, जिससे आपकी फसल को, आपके पौधे को जो उपजाऊपन होता है, जो उसको खाद मिल रहा है, जो उसको जल मतलब आवश्यक तत्व मिल रहे हैं, उनकी मात्रा कम हो जाती है, तो आपकी फसल कमज़ोर रह जाती है। तो उन खरपतवार को, अनावश्यक घास को मारना जरूरी होता है और alachlor इस काम को करने के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर है ये, है ना जी, ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा मशहूर है ये। और ये बहुत ज़्यादा चयनात्मक, चयनात्मक यानी कि बहुत ज़्यादा सेलेक्टिव होता है और कुछ विशेष प्रकार के घास फूस को मारने के लिए ही alachlor को लिया जाता है। हर एक के लिए तो ये यूज़ हो ही जाएगा, लेकिन कुछ एक विशेष प्रकार के होते हैं जिनको ये बिल्कुल ख़त्म कर देता है, जिनके ऊपर दूसरे शाकनाशी प्रभावी नहीं होते हैं, वहाँ पे केवल यही काम करता है हमारा alachlor. तो अब जानते हैं शाकनाशी alachlor के दुष्प्रभाव। तो alachlor सर आपको थोड़ा पता होना चाहिए कि alachlor कहाँ कहाँ पर और कैसे कैसे दिक्कत कर सकता है। तो पहला पॉइंट है कि ये alachlor जो है अत्यंत विषैला है, मानवों मवेशियों में दृष्टि दोष, लीवर दोष, किडनी दोष, खून की कमी, कैंसर कारक है। देख लीजिए, अब ये जो यहाँ पे इतनी सारी बीमारियाँ लिखी हैं, ये तभी होगा जब alachlor जो है वो जहरीली प्रवृत्ति वाला हो, जहरीला हो। हाँ जी, जहरीला होता है। अगर ये मानवों या मवेशियों में आ जाए कि आप कोई स्प्रे कर रहा है और उसकी आंखों में जो है स्प्रे चला गया, तो स्प्रे चला गया तो डिपेंड करता है कि उसने कितना पानी में घोला हुआ है, तो आंखों की रोशनी भी कम या ख़त्म कर सकता है। ज़्यादा गिर गया तो आंखों की रोशनी भी चली जाती है। और अगर किसी वजह से ये जानवरों के अंदर या आदमियों के पेट में चला जाता है तो डिपेंड करता है बच्चों फिर से वही कि कितनी मात्रा में गया है। कम मात्रा में जाएगा तो लीवर को धीरे धीरे ख़राब करेगा, और अगर ज़्यादा मात्रा में चला जा, जा रहा है, प्रयोग कर रहे हैं आप ऐसी कोई सब्जी, ऐसा कोई अनाज जहाँ पे alachlor का हो रहा है अंधाधुंध प्रयोग, तो फिर ये छोड़ेगा नहीं किसी को भी, मवेशी हो या आदमी हो, सबको ये लीवर फेल करता है, किडनी भी फेल कर देता है। और ये इसकी थोड़ी थोड़ी मात्रा जो होती है, अगर आप सब्जी ऐसी खा रहे हैं जहाँ पे alachlor प्रयोग हो रहा है, फल प्रयोग कर रहे हैं ऐसे, तो खून की कमी हो जाती है। और, और आपने सुना होगा पंजाब वगैरह में कैंसर बहुत तेज़ी से फैल रहा है, तो ये कैंसर को बढ़ाने वाला ही, हाँ जी सही फिर से बोलता हूँ, ये कैंसर को बढ़ाने वाला ही आपका कीटनाशक है। क्लियर हुआ जी। और इसके जहरीलेपन के बारे में क्या कहूँ कि अमेरिका में ये प्रतिबंधित है। अब देखिए 2006 से ये अब तक बैन है, 2006 में ही उन्होंने बैन कर दिया, और इंडियंस इसको दबा के यूज़ कर रहे हैं। किसको? alachlor को, और कैंसर को उगा रहे हैं। देख लीजिए कितना फ़र्क है बाहर के देशों में और हमारे देश के लोगों में। बस हमको पता है कि फसलों को बचाना है, लेकिन ये नहीं पता कि जो हम लोग डाल रहे हैं उससे आदमी बचेगा नहीं बचेगा। बस फसल बचनी चाहिए, मुनाफा होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। यह शाकनाशी भूमि में अपघटित होकर अनेक विषैले पदार्थ उत्पन्न करने वाला है। बच्चों आपको पता है कि जब फसलों पर स्प्रे करते हैं तो बहुत सारा जो कीटनाशक होता है वो भूमि के ऊपर भी गिरता है, मिट्टी के ऊपर भी गिरता है। तो जब वो मिट्टी के ऊपर गिरेगा तो वो वहीं पे रुका रहेगा और हो सकता है कि थोड़ा बहुत भूमि के मिट्टी के अंदर प्रवेश कर जाए और कुछ समय के बाद वो धीरे धीरे टूटने टूटता है, ये टूटने लगता है और टूट कर इससे जो पदार्थ बनते हैं, कार्बनिक पदार्थ बनते हैं, वो बहुत ज़्यादा विषैले होते हैं और अनेक प्रकार से जो वातावरण होता है उसको प्रदूषित करने वाले होते हैं। अगला ये भी है जी कि जो पक्षी ऐसी जगह पे ऐसे कीटनाशक के संपर्क में आएगा जहाँ पे स्प्रे किया हुआ है, जिस खेत के अंदर alachlor डाला हुआ है, तो ये पक्षियों को मार डालता है। और अगर यहाँ पे इस इस खेत का पानी किसी तालाब में चला जाए, किसी झील में चला जाए जहाँ पे जलीय जंतु हैं, मछलियाँ हैं, आपके कछुए रहते हैं, आपके मोलस्क, घोंघा, झींगा मछली रहती हैं, तो ये उन सबको भी नष्ट कर देता है क्योंकि ये जहरीला होता है। क्लियर हुआ जी आपको? तो हमने जाना alachlor क्या है, alachlor की संरचना क्या है, alachlor को कैसे बनाते हैं, निर्माण विधि क्या है, alachlor के गुण धर्म के बारे में जाना कि भाई कैसा होता है, कैसा दिखता है, है ना जी। और फिर हमने जाना alachlor के जो लाभ हैं, तो ये शाकनाशी होता है, संक्षेप में हमने जाना, और ये बहुत ज़्यादा विषाक्त भी होता है, विषैला भी होता है और अनेक प्रकार के रोग उत्पन्न करता है।
उम्मीद है बच्चों आपको alachlor स्पष्ट हुआ होगा। फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.